Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Class 4 की EVs book chapter 22 the world in my home. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Tug of war. Once again everybody in Marita's family is quarrelling over watching the TV just like they do every day. एक बार फिर से मरीता के फैमिली में हर कोई झगड़ा कर रहे थे टीवी के लिए, जैसा कि वो लोग रोज करते थे। Marita's brother wants to watch a cricket match while little Susan is eager to watch her favorite program of songs. तो देखिए मरीता का जो भाई था जो वो क्रिकेट देखना चाहता था और जो लिटिल सुसेन था वो अपना फेवरेट प्रोग्राम सॉन्ग्स का जो प्रोग्राम था वो देखना चाहता था। Mummy and aunty are good friends but their favourite TV programs are different. Mummy और आंटी वो दोनों गुड फ्रेंड हैं, लेकिन उनका जो फेवरेट टीवी प्रोग्राम है वो कुछ डिफरेंट है, कुछ हटके है। Mummy likes to watch the news while aunty enjoy a TV serial. तो मम्मी न्यूज़ देखना पसंद करती है और वहीं आंटी जो है वो टीवी सीरियल देखना पसंद करती है। Marita wants to watch cartoons and daddy enjoys the football match. अब देखिए मरीता वो कार्टून देखना चाहती है और डैडी वो फुटबॉल मैच एंजॉय करना चाहते हैं। He says that he can watch TV only in the evening. वो कहते हैं कि वो सिर्फ इवनिंग में ही टीवी देख सकते हैं। Finally everyone had to watch the football match. और फाइनली क्या करते हैं, हर कोई फुटबॉल मैच देखते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे है question, let us talk. In your home too, do people quarrel over fans, TV, newspapers, chairs और एनीथिंग एल्स? तो देखिए क्या होता है कि ये क्वेश्चन है कि आपके घर में भी क्या लोग जो हैं वो टीवी के लिए, फ़ैन के लिए या न्यूज़पेपर, चेयर्स या और भी किसी चीज़ के लिए झगड़ा करते हैं? तो ऐसा होता है, हर किसी के घर में होता है, झगड़ा तो होता रहता है। तो क्या लिखेंगे, yes in my house also me and my sister quarrel over TV. तो मेरे घर में भी मैं और मेरी जो सिस्टर है हम दोनों टीवी के लिए झगड़ा करते हैं या फिर और किसी चीज़ के लिए झगड़ा होता है, कोई चीज़ों के लिए झगड़ा होता है, कहीं घूमने जाने के लिए झगड़ा होता है, तो बहुत चीज़ों के लिए झगड़ा होता है। तो ऐसा आपके घर में भी होता है, तो किस चीज़ के लिए होता है तो वो आप लिखेंगे। In your home who settles such quarrels. तो आपके घर में ये जो झगड़े होते हैं उसे कौन सेटल करता है, कौन ठीक करता है, जो सुलह करना होता है वो कौन करता है।
We ourselves set such quarrels. तो हम लोग खुद ही अपने जो झगड़े हैं उसे सेट कर लेते हैं। तो बच्चे बच्चे होते हैं तो बच्चे सेट कर लेते हैं, और जैसे कि बड़ों के बीच अगर झगड़ा होता है या बच्चों के बीच भी होता है तो वो क्या होता है, कोई बड़े हैं जैसे आपके घर में आपकी दादी है या दादाजी है, मम्मी पापा कोई भी है, तो उसे सेट करता है। तो कौन करता है, तो वो लिखेंगे, ठीक है। Talk about an interesting incident at home when there was a quarrel over such things. तो अब आपको एक इन इंटरेस्टिंग इंसिडेंट के बारे में बताना है, ठीक है, जो कि आपके घर में होता है, ठीक है, किस किस चीज़ के लिए। तो once when a cricket match was coming, I had to watch the cricket match, but my sister wanted to watch her favourite program. तो देखिए इसमें यही कहा जा रहा है कि कोई इंटरेस्टिंग इंसिडेंट होता है कि कभी-कभी होता है कि आपका फेवरेट प्रोग्राम कुछ आने वाला होता है तो उसके लिए झगड़ा होता है घर में कि वो कोई और है कि वो कुछ दूसरा चीज़ देखना चाहता है, दूसरा प्रोग्राम देखना चाहता है, आप कुछ और देखना चाहते हैं, तो ऐसा होता है। तो जैसे कि, कि एक बार क्या होता है कि क्रिकेट मैच आने वाला था, तो मैं जो है देखना चाहती थी क्रिकेट मैच, और जो मेरी सिस्टर है वो अपना दूसरा प्रोग्राम देखना चाहती थी। तो इसके लिए एक ये इन इंटरेस्टिंग इंसिडेंट है। तो आपके साथ ऐसा कब होता है, कब आप क्या देखना पसंद करते हैं जो झगड़ा होता है, तो इसे लिखना है। Have you ever seen people quarrelling over something elsewhere, what? तो क्या आपने कभी किसी पीपल को देखा है कि किसी चीज़ के लिए झगड़ा कर रहे हो, तो कहाँ देखा है, किस चीज़ के लिए हो रहा था? तो लिखेंगे जैसे I have seen several I have seen several times when people were quarrelling over many small things. कि मैं कभी-कभी देखती हूँ कि कब होता है कि छोटे-छोटे चीज़ों के लिए झगड़ा होता है। Like once when I was going by train, two people were quarrelling over sitting near the window. तो देखिए एक बार मैं जा रही थी ट्रेन से कहीं, तो दो लोग झगड़ा कर रहे थे आपस में विंडो साइड में बैठने के लिए। तो ये छोटे-छोटे बातों के लिए भी झगड़ा होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था, तो ये सॉल्व हो गया। अब देखिए वाई द डिफरेंसेस. अब देखिए डिफरेंसेस क्यों होता है। It is seven o'clock in the evening, तो इवनिंग के सात बजे हैं। Pratibha is hurrying home from her friend's house. तो देखिए प्रतिभा जो है वो बहुत जल्दी जल्दी से अपने घर आ रही थी, अपने फ्रेंड के घर से। Her brothers Sandeep and Sanjay are busy playing round the corner with their friends.
तो देखिए जो उसका भाई था संदीप और संजय, वो लोग बिज़ी थे खेलने में, ठीक है, अपने फ्रेंड के साथ कॉर्नर में खेलने में बिज़ी थे। तो यहाँ पे पिक्चर में देख पा रहे हैं कि ये लोग बिज़ी हैं, खेल रहे हैं। They are in no hurry to go home. तो वो लोगों को जल्दी नहीं था घर जाने का। Even if they are late nobody will scold them. यहाँ तक कि अगर वो लोग लेट भी हो जाएंगे तो कोई भी उसे नहीं डांटेगा। Pratibha thinks that this is not fair. Pratibha सोचती है कि ये अच्छा नहीं है कि why should there be one rule for her and another for her brothers. वो सोचती है कि ये ऐसा रूल क्यों बनाया गया है कि उसके लिए कुछ अलग रूल है और उसके भाई के लिए कुछ अलग रूल है। But what can she do, लेकिन वो क्या कर सकती थी। Let us talk. अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि does this kind of thing happen in your house और in any of your friends house. तो क्या इस तरह की चीज़ें, इस तरह का बात होता है जो आपके घर में होता है या आपके फ्रेंड के घर में होता है, इस तरह की चीज़ें। What do you think about this, तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। तो लिखेंगे कि this kind of thing does not happen either in my or my friend's house, but this type of things is discrimination between boys and girls. I also think this is not fair. तो ये क्या होता है कि ऐसा नहीं होता है हमारे या हमारे फ्रेंड के घर में, लेकिन ऐसा तो ये एक अलग बात है, एक ये, ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि लड़कों और लड़कों और लड़कियों के बीच में इस तरह का मैटर नहीं होना चाहिए। ये सही नहीं है कि ये बराबर का अधिकार देना चाहिए, ठीक है। Do you think that there should be different rules for girls and boys, women and man. तो आप क्या सोचते हैं कि इस तरह के जो डिफरेंट रूल्स हैं, जो लड़कों के लिए अलग, लड़कियों के लिए अलग और मैन वुमेन ये इसके लिए अलग, ये रूल क्यों बनना चाहिए, क्यों बनाया गया है? तो क्या इस तरह का रूल होना चाहिए? तो इसमें हम लिखेंगे आंसर कि no, rules should be the same for women and man. तो ये रूल जो है ना वो सेम होना चाहिए दोनों के लिए, ठीक है। देखिए उसके बाद है कि think what would happen if girls had to follow rules made for boys and boys had to follow rules made for girls. तो सोचिए क्या होगा अगर जो रूल्स जो है लड़कों के लिए बनाया गया है उसे लड़कियां फॉलो करें और जो लड़कियों के लिए बनाया गया है उसे लड़का फॉलो करे तो क्या होगा। तो देखिए आंसर लिखेंगे कि if it happens everything will become a mess. तो ऐसा क्या होगा कि अगर ऐसा होता है तो हर चीज़ जो है ना बिकम ए मेस हो जाएगा, यानी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा।
तो देखिए सब कुछ ठीक नहीं होगा, सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। अगर ये रूल जो है उल्टा पुल्टा अगर हो जाता है, गर्ल्स के रूल अगर बॉयज़ फॉलो करे और बॉयज़ के रूल अगर गर्ल्स फॉलो करे तो ये सब चीज़ गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। मेस मीन्स होता है गड़बड़। उसके बाद है अब यहाँ पे पिलो आंटी। अब पिलो आंटी का स्टोरी है, देखिए इसमें क्या होता है। One day Pillow aunty took Fali and Naju and their friends to the beach. तो एक दिन क्या होता है, पिलो आंटी जो है ना वो देखती है फली एंड नाजू एंड उनकी फ्रेंड को बीच पे, ठीक है। What a good time they had, they played in sand and water and then went for a ride on the giant wheel. तो क्या होता है कि वो लोग के लिए बहुत ही अच्छा समय होता है, बहुत अच्छा टाइम होता है। तो वे लोग जो है सैंड एंड वाटर से खेलते हैं और वो लोग जेंट व्हील राइड पे भी जाते हैं। After that they ate bhelpuri and bought balloons. उसके बाद वे लोग भेलपूरी खाते हैं और बलून्स भी खरीदते हैं। Then everybody enjoyed some icy cold kulfi. उसके बाद हर कोई आइसी कोल्ड कुल्फ़ी भी इंजॉय करते हैं। When the kulfi seller asked for money he he made a mistake. तो देखिए जब वो जो है कुल्फ़ी सेलर वो पैसों के लिए पूछता है तो वो उससे एक मिस्टेक हो जाता है। He charged for five kulfis instead of seven. The children thought hurrah we have saved money. तो देखिए कुल्फ़ी वाले से मिस्टेक हो जाता है तो वो क्या करता है, वो सेवन कुल्फ़ी के बजाय फाइव का ही वो चार्ज लेता है, ठीक है। इससे क्या होता है, बच्चे सोचते हैं कि वो तो पैसे बचा लिए, उसने तो फाइव का ही चार्ज लिया है, तो वो बहुत खुश हो जाते हैं। We have saved money बोलते हैं, हम लोगों ने पैसे बचा लिए। But Pillow aunty paid the money for seven kulfis to the kulfi seller. लेकिन पिलो आंटी जो है वो पेड कर देती है मनी कुल्फ़ी सेलर को, जो सेवन कुल्फ़ी खरीदा था उसका टोटल का पैसे पेड कर देती है। The children will always remember what Pillow aunty did that day. तो देखिए बच्चे हमेशा याद करेंगे कि पिलो आंटी ने उस दिन क्या किया था, ठीक है, उस बात को हमेशा याद करेंगे। If you were to write a different ending for this story how will you end it. तो अगर आपको करना होगा, अगर इस स्टोरी का एंडिंग कुछ डिफरेंट तरीके से, तो आप किस तरह से इसका एंड करेंगे? तो आंसर लिखेंगे कि kulfi seller became too much happy and he offered one kulfi as a gift, but Pillow aunty did not accept the gift. तो देखिए इसका अगर एंड करना होगा तो ये होगा कि जो है कुल्फ़ी सेलर वो बहुत ही ज़्यादा खुश होगा, ठीक है, और वो क्या करेगा कि एक एक कुल्फ़ी जो है हर किसी को गिफ्ट के तौर पे ऑफ़र करेगा, लेकिन पिल्लो आंटी उसे एक्सेप्ट नहीं करेगी, उस गिफ्ट को एक्सेप्ट नहीं करेगी, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे फिर क्वेश्चन है कि is there anyone in your family who is like Pillow aunty who. तो क्या आपके घर में ऐसा कोई, आपकी फैमिली में कोई है जो कि पिल्लो आंटी को बहुत पसंद करते हैं और वो कौन है? तो लिखेंगे कि yes my mom, she always teaches us not to be dishonest in any situation. तो मेरी माँ, मेरी जो मम्मी है वो, क्योंकि वो हमें बताती है, हमें सिखाती है कि हमेशा जो है ना हमें जो है दूसरे के प्रति ऐसा मतलब ईमानदार रहना चाहिए, ठीक है। ऐसा काम नहीं करना चाहिए कि कोई भी जैसे कुछ अगर देता है उसे नहीं लेना चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए, है ना। जैसे कि जो कुल्फ़ी सेलर था वो उससे मिस्टेक हो गया तो उस मिस्टेक को मानना चाहिए कि आपको उसके प्रति ईमानदार होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद है कि what would the children have thought if Pillow aunty had paid less money to the kulfi seller, what do you think about this? तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि बच्चे क्या सोचते थे कि पिल्लो आंटी के बारे में कि उसने कुल्फ़ी सेलर को कम पैसे दिए, और आप क्या सोचते हैं इस बारे में? तो क्या लिखेंगे कि children would have thought that Pillow aunty was dishonest, I too think so. तो बच्चे ये सोच रहे थे कि पिलो, पिलो आंटी जो है वो डिसऑनेस्ट है, ठीक है, ठीक है। तो ये हम इतना ही पढ़ेंगे आज, इससे आगे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो आप इतना ही पढ़िए, रिवीजन कीजिए और बार-बार पढ़िए। और आपको कैसा लगा मेरा पढ़ाना मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो तो NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको जहाँ कहीं भी परेशानी हो रही हो समझने में तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.